तो गाइस स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में, जहां पर हम बात करने वाले हैं wwe के आने वाले ड्राफ्ट के बारे में, जहां पर काफी ज्यादा मजा आने वाला है क्योंकि कई सुपरस्टार जो रॉ के हैं वो हमें SmackDown पर जाते हुए नजर आएंगे, वहीं SmackDown के सुपरस्टार रॉ पर आते हुए नजर आएंगे। तो काफी ज्यादा ये इंटरेस्टिंग होने वाला है और सब कुछ ड्राफ्ट के बाद लगभग चेंज हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैं ड्राफ्ट की प्रेडिक्शन करने वाला हूँ, यानी मेरे अकॉर्डिंग कौन सा सुपरस्टार रॉ पर या फिर SmackDown पर जा सकता है। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं मंडे नाइट रॉ की, और मुझे लगता है मंडे नाइट रॉ की पहली पिक होने वाले हैं the American nightmare Cody Rhodes, क्योंकि कोडी रोड्स एक काफी बड़े सुपरस्टार हैं, तो मुझे नहीं लगता है यूएसए नेटवर्क उन्हें गंवाना चाहेगा। तो अब बढ़ लेते हैं SmackDown की तरफ, और SmackDown पर अनडाउटेडली पहले पिक होंगे हमारे tribal chief head of the table undisputed champion Roman Reigns, क्योंकि भाई अगर उन्हें फॉक्स नेटवर्क गंवा देता है तो उनकी ये बहुत ही बड़ी गलती होगी। तो मुझे लगता है roman Reigns स्टिल SmackDown पर ही रहने वाले हैं। फिर से मंडे नाइट रॉ की बात करें तो मुझे लगता है उनकी सेकंड पिक होने वाली है the beast incarnate Brock Lesnar, और क्योंकि कोडी रोड्स और brock lesnar की स्टोरी लाइन चल रही है तो कहीं ना कहीं ब्रॉक का रॉ पर रहना भी एक सेंस बना रहा है। वहीं SmackDown की तरफ चले तो मुझे लगता है SmackDown की पिक होंगे हमारे the phenomenal one AJ Styles, और वो भी एक काफी बड़े सुपरस्टार हैं। अब एक बार फिर से आ जाते हैं मंडे नाइट रॉ की तरफ, तो मुझे लगता है मंडे नाइट रॉ की अगली पिक होने वाली है इंपीरियम, और यहाँ पर इंपीरियम के सारे मेंबर्स होंगे, यानी हमारे इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन गुंथर भी होंगे। और फाइनली हमें इंपीरियम SmackDown से रॉ पर आते हुए नजर आएंगे। वहीं SmackDown की अगली पिक होने वाली है ब्लड लाइन, यानी Solo Sikoa and the Usos, और क्योंकि ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन काफी लंबी चलने वाली है तो ऐसे में मुझे लगता है पूरी ब्लड लाइन हमें फिर से SmackDown पर ही रुकते हुए नजर आएगी। मंडे नाइट रॉ की अगली पिक की बात करें तो इस बार मुझे लगता है यहाँ पर रॉ पिक करने वाले हैं ड्रू मैकेंटायर को, और अभी तो वो थोड़ा सा wwe से दूर है, लेकिन मुझे लगता है ड्राफ्ट के बाद वो हमें रॉ पर नजर आएंगे। वहीं SmackDown की बात करें तो जैसे कि हमारे गुंथर रॉ पर आ चुके हैं जो कि हमारे इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन हैं, तो ऐसे में मुझे लगता है ऑस्टिन थ्योरी SmackDown पर जाने वाले हैं और वो जाएंगे अपनी यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के साथ। रॉ के अगले पिक की बात करें तो मुझे लगता है यहाँ पर रॉ पर आने वाले हैं एल डब्ल्यू ओ यानी Rey Mysterio and Legado del Monday Night Raw भी अपने यहाँ पर वुमेन्स चैंपियन को रिटेन करने वाले हैं और बियांका ब्लेयर एक बार फिर से ड्राफ्ट होंगी मंडे नाइट रॉ पर। वहीं दूसरी तरफ जाएं तो SmackDown भी अपने एक सुपरस्टार को रिटेन करेंगे और वो सुपरस्टार कोई और नहीं बल्कि शार्लेट फ्लेयर होंगी, यानी शार्लेट फ्लेयर हमें SmackDown पर ही ड्राफ्ट होते हुए नजर आएंगी। फिर से मंडे नाइट रॉ की तरफ चलें तो मुझे लगता है उनकी अगले पिक होंगे ब्रॉलिंग ब्रूट्स, यानी Sheamus, Butch and Ridge Holland. वहीं SmackDown अपने पास रखेंगे ब्रॉन स्ट्रोमन एंड रिकोशे को, क्योंकि ये दोनों की टीम एक काफी अच्छी खासी टैग टीम देखने को मिल रही है, तो मुझे लगता है ये SmackDown पर ही ड्राफ्ट होंगे। और जैसे कि सारी टैग टीम्स इधर उधर हो रही हैं तो मुझे लगता है हमारी द पावर ऑफ पॉजिटिविटी यानी द न्यू डे आने वाले हैं मंडे नाइट रॉ पर, और जब भी कोफी किंगस्टन और बिगी अपना रिटर्न करेंगे तो वो मंडे नाइट रॉ पर ही करेंगे। वहीं नाकामुरा का रिटर्न देखा, लेकिन मुझे लगता है वहां पर उनका केवल रिटर्न हुआ था, बल्कि वो ड्राफ्ट होने वाले हैं मंडे नाइट रॉ में। जबकि दूसरी तरफ SmackDown पर जाएंगे हमारे the visionary revolutionary Seth freaking Rollins, और क्योंकि सेथ रॉलिंस को हम काफी टाइम से मंडे नाइट रॉ पर देख रहे हैं तो ऐसे में ये टाइम है कि वो अब SmackDown पर भी जाएं और वहां पर भी फैंस को अपना गाना गवाएं। रॉ की अगली पिक होने वाले हैं हमारे the almighty Bobby Lashley, और बॉबी लेस्ली एक काफी कमाल के सुपरस्टार है, तो मुझे लगता है मंडे नाइट रॉ उन्हें अपने पास रखने वाले हैं और वहीं पर उनकी ब्रॉन्सन रीड के साथ एक अच्छी खासी स्टोरी लाइन चलने वाली है। वहीं दूसरी तरफ इस बार SmackDown की पिक होगी हमारे the rated R superstar Edge और अब आगे जितने टाइम तक भी वो रेसल करते हैं मुझे लगता है वो SmackDown पर ही रहने वाले हैं। फिर से मंडे नाइट रॉ की तरफ आए तो मुझे लगता है यहाँ पर रॉ की एक बार फिर से बहुत ही ज्यादा तगड़ी पिक होने वाली है और वो पिक करेंगे यहाँ पर ब्रे वाइट को। और जब ब्रे वाइट आएंगे तो वो अकेले नहीं आने वाले, बल्कि उनके साथ यहाँ पर अंकल हाउडी भी होंगे और क्या पता चुपके चुपके the fiend भी आ जाए। अब SmackDown की तरफ चलें तो मुझे लगता है SmackDown यहाँ पर पिक करने वाले हैं the mega star LA Knight को और पहले भी वो SmackDown पर ही थे तो मुझे लगता है अभी भी वो SmackDown पर ही रहने वाले हैं। इस बार रॉ पिक करेगी एक नाइजीरियन जायंट को, यानी मैं बात कर रहा हूँ ओमोस की, और वो पहले भी रॉ पर थे और वो अब भी रॉ पर ही रहेंगे और वो यहाँ पर अकेले नहीं होने वाले, बल्कि उनके साथ यहाँ पर होंगे उनके मैनेजर यानी एमवीपी। वहीं दूसरी तरफ SmackDown की तरफ बढ़ेंगे हमारे मिस टीवी के होस्ट यानी the Miz और फिर हमें SmackDown पर भी मिस टीवी की चमक धमक देखने को मिलेगी। अब आ जाते हैं एक बार फिर से मंडे नाइट रॉ की तरफ और इस बार मुझे लगता है मंडे नाइट रॉ पिक करने वाली है कैरियन क्रॉस को और कैरियन क्रॉस के साथ उनकी वाइफ यानी स्कारलेट भी होंगी। वहीं दूसरी तरफ SmackDown पर जाने वाले हैं हमारे the bro यानी मैट रिडल और वो ब्लड लाइन के साथ अपनी स्टोरी लाइन कंटिन्यू करेंगे। तो गाइस काफी समय से ये रूमर्स आ रहे थे कि हमें स्ट्रीट प्रॉफिट्स टूटते हुए नजर आएगी, तो ऐसे में मुझे लगता है ड्राफ्ट वो बिल्कुल ही सही टाइम होगा और ऐसे में मंडे नाइट रॉ पिक करेंगे एंजेलो डॉकिंस को। वहीं दूसरी तरफ मॉन्टेज फोर्ड जाएंगे SmackDown की तरफ और मॉन्टेज फोर्ड ड्राफ्ट होंगे SmackDown में। अब थोड़ा विमेंस डिवीजन की तरफ आ जाते हैं तो मुझे लगता है मंडे नाइट रॉ पहले पिक करने वाली है Liv Morgan and Raquel Rodriguez को, जो कि इस समय पर हमारी विमेंस टैग टीम चैंपियन बनी हुई है। वहीं दूसरी तरफ SmackDown लेने वाला है दो खतरनाक सुपरस्टार को यानी रोंडा राउजी और शेना बेजलर को। अगली बारी यहाँ पर रॉ की होगी और मुझे लगता है इस बार रॉ यहाँ पर पिक करने वाले हैं बेली को, क्योंकि बेली रॉ पर काफी अच्छा काम कर रही है तो मुझे लगता है स्टिल वो रॉ पर ही रहने वाली है। वहीं SmackDown पर इस बार एक धमाका होने वाला है क्योंकि वहां पर आने वाली है हमारी the man यानी बैकी लिंच और यहाँ पर दोनों मियां बीवी यानी सेथ रॉलिंस और बैकी लिंच SmackDown पर आ जाएंगे। अब फिर से बारी आ चुकी है मंडे नाइट रॉ की और मुझे लगता है इस बार वो लेने वाले हैं आस्का को। वहीं दूसरी तरफ SmackDown पिक करेंगे एलेक्सा ब्लिस को और वो ड्राफ्ट हो जाएंगे SmackDown पर। तो गाइस अब फाइनल पिक की बात कर लेते हैं जो कि एनएक्सटी से आएगी, जहां पर एक सुपरस्टार रॉ पर आएंगे और एक SmackDown पर आएंगे। तो रॉ के लिए मुझे यहाँ पर परफेक्ट सुपरस्टार लग रहे हैं ब्रॉन ब्रेकर और मुझे लगता है रॉ यहाँ पर पिक करने वाले हैं ब्रॉन ब्रेकर को। वहीं दूसरी तरफ SmackDown को भी एक अच्छा सुपरस्टार लेना होगा तो मुझे लगता है वो यहाँ पर लेने वाले हैं ग्रेसन वॉलर को और तब जाके हिसाब किताब बराबर होगा। तो गाइस ये थी मेरी ड्राफ्ट के लिए प्रेडिक्शन और अगर कोई भी सुपरस्टार रह गया होगा तो उसके लिए सॉरी। बाकी अगर कोई सुपरस्टार बच गया तो आप कमेंट बॉक्स में उसका नाम लिख सकते हैं। और आज की वीडियो बस यहीं तक थी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।